असलाम अलेकुम स्टुडेंट्स पार्ट टू बालत जी के अंदर चैप्टर डबल टू हमने शुरू किया है इसका नाम है वेरियेशन एंजनेटिक्स आज के टॉपिक का नाम है जीन लिंकेज तो जीन लिंकेज को समझने से पहले थोज से बात पहले हम रिवाइज कर लें डबल टू चैप्टर का फर्स लेक्चर था वहां पर मैंने क्रोमोजोम ड्रॉ किया था जो आपके टैक्सबुक के अंदर डबल टू चैप्टर के फर्स पेज पर डायग्राम ड्रॉ किया है वहां पर क्रोमोजोम ड्रॉ है क्रोमोजोम को अगर आप देखें तो वहां पर आपको देखें रहा है कि आप देखें मुझे बताएं कि वो क्रॉमोजोम है क्या उसके इंदर एक जीन ड्रॉ किया है या मैनी जीन एक एक क्रूमोजोम के उपर तो अगे आपको याद पड़ता हो तो क्रूमोजोम झो होता है एक क्रूमोजोम फ़े एक जीन नहीं होता बलोके 1000 ही या बताया है कि हर और्गिनिस्म के अंदर बहुत जादा क्रेक्टर्स होते हैं ठीकải ना अगर हम हिमन्स के अंदर खासुसियात को देखें, क्रेक्टर्स को देखें, ट्रेड्स को देखें, तो वो काउंटलेस हैं, बहुत ज्यादा ट्रेड्स हैं, बहुत ज्यादा क्रेक्टर्स हैं, तो बहुत ज्यादा क्रेक्टर्स हैं, आज जानते हैं कि हर क्रेक्टर के पीछे जीन है, तो ज ज्यादा जीनज हैं लेकिक क्रॉमोजाम का नंबर लिमिट़ड है जैसे हमारे पास इ legitimately 46 होते हैं तो क्रॉमोजोम में 46 हे हालांकि Since जिनताλά में इसका मतलब कि पर एक जीन तो नहीं रह सकता एक क्रॉमोजाम पर एक जीन होगी फिर के ऐच क्रोमस今日 है मस्ट केरी मैंडी जीन को सबत्व है ना तो मैं भुटा दी है आ ऊपर कि और कि अर्क इसमके अंदर बहुत ज़्याधा ट्र скорее arcastождsm है जन traumi करने के लिए बहुत जदा जीन्स हैं लेकिं क्रोमोजूम का नबर तो लिमिटर है इट मीन्स वन क्रोमोजूम और एज क्रोमोजूम मस्ट कैरी मैनी जीन्स मैनी जीन्स ओनिट तो एज क्रोमोजूम मस्ट कैरी मैनी जीन्स ओनिट और एक क्रोमोजूम पे जो सारे जीन्स होंगे एक क्रोमोजूम पे जितने फ़र्ज कर रहते हैं कि जो आपने क्रोमोजोम देखा है डवर टू चैप्टर के फर्स पेज पे उस पे जतने क्रोमोजोम आप जितने जीन्स आपको एक क्रोमोजोम पर दिख रहे हैं हम कहते हैं कि आपस में लिंक्ड हैं कि वह लिंक्ड जीन हैं हम यह बोलेंग All the genes located on the same chromosome are linked together मैं लिखा है कि एक chromosome पे अगर दस genes हैं तो दस genes हैं chromosome हुई है तो जतने भी जीन एक chromosome पे होंगे वापस में क्या होंगे वो होंगे linked genes होंगे और जहर है कि वो chromosome के अंदर जीन कठे रहेंगे तो ये जो phenomena है of string together of all the genes of a chromosome एक chromosome के उपर इन genes का एकठे रहना दिस इस स्कार जीन्लिंकेज तो जीनिंकेज क्या हुता है जीनिंकेज कहते हैं कि आल दा जीन्स प्रैजेन और स्षिम क्रोमोसूम लिंक्ड है लिंक्ड एफ़ लिंक्ड है वो जीन एकठे रहेंगे होंगें तो एक क्रोमोजम पे जो जीन्स कटे रह रहे हैं इसको हम कहते हैं एक तो यह चीज आप सीख लें टो रेवीव कर लें तो मैंने आख को बताया कि ऑर्गनिजम के अंदर है रहा हमारी बोडी के अंदर है बहुत ज्यादा क्रेक्टर्टर्स हैं तो यह कंट्रॉल करन पर जो मैनी genes होते हैं, वो आपस में लिंक मैं तो यह जो relationship है genes कि वह एक क्रमोजEx का कर्मोजूम पर कथे रहते हैं, जीन लिंगेज अगर आप गौर करें तो gene linkage जो है तो फशिकल Ratio relationship है, बिटूर नगन तक है तो फशिकल तो डबल टू चैप्टर के फर्स पेज पेज इसको में रेफे रहा हूं उसमें आपको दो क्रोमोडम दिख रहे हैं तो आप जानते हैं कwhat उनपे जीन सेम हम जानते है अएक आलील होता है एकک पर पर्ftा है अएक प्रेल हृता है दूसारे प्रेल जिसके अलिज तो हैं लेकिन जीन पैर उनके सेम हैं जिसे आई वाला जीन डूती है या दो ऑगी है अगो ह कहते हुए है लिग च्रोमोजम फटी तो जो होमोलोग҉स ख्रॉमोजोम हैं उंको कहते हैं कि a link group है तो जितने आपकी पास homologuses पेर थीस आपकी पास homologus pairs हैं तो तभी कैक्ष ठीक है नेक्स पर आते हैं जी तो नेक्स अगर हम देखें तो मैंने ना कुछ यहां पर लिंकेज ग्रूप ड्रोग की है जैसे जीन फॉर्ड कलर ब्राइडनेस यह टॉपिक आगी आएगा आपका कलर ब्राइडनेस जैसे हम लोग थी में इन कलर्ज होते हैं आपके परेमरी क कलर देख पाते हैं तो उन्हें जो कहते हैं ट्राइक विए योट तीनों कर देख पाएंगे वह सारे कलर्स देख पाते हैं को हम्केते हैं कि वह ट्राइक वियोन होता है ctrl मैंटेस के उजे है या वो और देखनि पा रहे होते या वो ग्रीन देखनि सकते या ब्लू देखने पाते उन्हें कहते हैं कर रष्च थे तो व्य जू वक्ता है क्अ में अछरा पे और काम करता है हीए मि और कहते हैं bleeders disease इनके अंदर clotting factors नहीं होते blood जमता नहीं है clot नहीं करता तो जब इनको cut लगता है या उनको wound लगता है तो they bleed to death तो खून उनका clot नहीं होता तो death हो सकती है अनीमिया की वरा से आगे लिखे हैं मैंने gout arthritis तो मैं करें चाहता हूँ कि वो gene जो involved है for carabinus और वो gene जो involved है hemophilia और वो gene जो involved है gout में ये सारे gene x chromosome पर देख लें हम इसके मतलब है ये सारे gene जो हैं वो same chromosome पर हैं क्योंकि same chromosome पर हैं तो हम इने बोलेंगे कि ये जो हैं वो linked genes हैं अब आपको और भी वाज़ हो गया होगा कि gene linkage से क्या मुराद है तो ये gene linkage है कि ये genes एक chromosome पर है एक और लिखे है मैंने gene for sickle cell anemia जिसके अंदर हम जानते हैं कि हीमोगलोबन को आता है problem और वो sufficient oxygen करी नहीं कर पाती sickle cell anemia, gene for leukemia, abnormal white blood cells formation या albinism जिसके अंदर skin बिलकुल light हो जाती है और skin के अंदर melanin नहीं होता तो अगर skin के अंदर melanin नहीं होगा तो skin बिलकुल light से हो जाती है तो ये तीनों genes जो है वो भी chromosome 11 के उपर है तो देख लें यूं कहने फिर ये और linkage group है ये और linkage group है ये genes आप पर स और ये genes आपस में linked है ऐसे होता है ठीक है तो ये जो दो example थी ये आप सारे आपके लिए सारा part easy कर देंगी अच्छा आगे मैंने एक छी लिखी विया लिंक genes whose loci are tightly linked don't obey mandal law of वैसे पूरा word mandal law of अस्वानी कहा चाहरा हम है ये mandal law of independent assortment है अब मीरी तरह बार सुनिएगा अगर हम गोर करें के फूर एंपल ना अगर हम देखें ये किसी और क्रोमोजॉम पर है ये किसी और क्रोमोजॉम पर एक्स पर है ये क्रोमोजॉम नबर 11 की उपर है तो ये ये तो बिल्कुल डिफरेंट ही जाएंगे आगे independent assort करेंगे ये independent assort करेंगे ऐसी होगा ना ये और क्रोमोजॉम है ये और क्रोमोजॉम है तो ये दोनों तो Mendel के Second Law को बेख करेंगे Independent Assort होंगे अच्छा इन दोनों को देखें For example अगर आप इन दो जीन को देखें अगर आप देख रहे हैं दो जीन जो different chromosome है For example ये पहला जीन और ये पहला जीन ये जीन और क्रोमोजोम पे है ये जीन और क्रोमोजोम पे है इसके मतलब पहले आप मुझे यह अखोको करें यह दुनु जीन्स यह दुनु जीन्स honest नहीं करें तो जाहर है कि ये दो और क्रोमोजोम में है ये और पे ये और पे तो इसको तो परवा नहीं है इसकी ना इसको परवा है इसकी तो ये तो इंडिपेंडेंट असौर्ट करेंगे हाँ इसके इसमें क्या होगा ये दोनों जीन एक क्रोमोजोम की उपर ही है जब दोनों जीन एक Whose loci are tightly linked? Don't obey Mender's law of independent assortment. ठीक है जी? यह आपको topic था, यह long question भी है, gene linkage का. Hope so आपके लिए काफी helpful रहा होगा. Wish you all the best. Allah Hafiz.